वेलकम तो चैनल और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एंडिये और ने मतलब डिशनल डिफेंस अकेडमी और नेवल अकेडमी का जो है एक्जाम फॉर्म आ चुका है मतलब अप्लिकेशन आप यहां से कर सकते हैं अब और वो चालू है उसका लिंक आपको डिस्कि जानते हैं तो एंडिये के बारे में सबसे पहले में थोड़ी बहुत बाते बता देता हूं उसके बाद देखने ही कि नोटिफिक्रिशन में और वह सारी क्या चीज़ है जो आपको ध्यान दे लिए है जहां पर आप अगर इस परिछा को क्वालिफाई करते हैं तो वहां प अदिए में चले गए तो लव क्या हो जाता है आटंश में अधिकारी बन जाएंगे अगर आप आर्मmeर करते हैं तो वहां पर अधिकार्यां वाली पोस्ट होती है enqu Gibson दे इतने व्क लेकिन सेलरी अगर बात करते हैं आपको तो भते जो है बड़ी बात है कि आप डेस की सेना में जो है जाते है और आपको एक पूरी टीम को लीड करना होता है और यह बहुत ही ज्यादा प्राउड वाली बात होती है ठीक है इसको हमें भूलनाने चाहिए और नेवल एकड़ी कोची में है यहाँ पर भी आप जाते है कुछ बच्चे तो वेकंसी कितनी है बहुत सारी बहुत कम वेकंसी राती है सब्सक्राइब करना चाहिए तो यूटूब पर सर्समारी गूगल पर सर्समारी आपको बहुता ही जतकारी मिल जाएगी तो लास्ट डेट आपकी है और अगर आपना अप्लिकेशन विड्ड्रॉ भी करना चाहते है तो भी कर सकते हैं आठ फर्वी से चौदा फर्वरी के पी बड़ा भी लेबल हो जाएगा उसके बाद और आपका यहां पर देखिए निगेटिव मार्किंग भी आपके एक्जाम में होगी ब्लैक बॉल पेन आपका यूज करना है उसके बाद आपका यहां पर अगर आपको कोई दिक्कत है तो उसके लिए नंबर्स दे रखे हैं य यह एक्जाम यूपी आसी कराता है जो आई एस आई पियस बनते हैं तो टोटल डेकंसी है यहां पर आपकी आपकी तीन सो बानडवे इसमें से एंडीय के लिए दो सो आप है आर्मी के लिए बैठ नेवी के लिए और बानडबे एरफोर्स के लिए ठीक है एरफोर्स में ब 208 लूँगे आप इसमें क्या कर सकते हैं अपनी 24 भरते हैं वैसे आपने श्रीम को चुन सकते हैं कि आपको करते हैं तो आप बालर बालर पालेट ही बनते हैं लेकिन अविदी आपको अपने पर पताय जाता है और वाला पढ़ाई भी होता है और लाइफ पूरी लाइफ ही बदल जाती है ठेकट है यहां पर मिलन रखें तो इसकेश बहुत सारे हैं आप अपने पोद्री की जो है है उसके इंडिया के भुटान के नेपाल के जो है आतिबतिया रिफ्यूजी हो जो उनी सुबासर्ट के पहले हां पर आ गए है वो लोग भर सकते हैं वो लोग अपना यहां पर पॉस करके देख लेंगे हाँ एज बहुत ज्यादा माइने रखती है इस में जोब के लिए या फिर इस एंडिये में एडिशन के लिए तो उन्ली अन्मैरीड मेल कंडिदेश बार नॉट अर्लियर दें तू सेकेंड जुलाई टू थाउजन एंड नॉट लेटर देन फर्स जुलाई 2003 तो अगर आप दो जुलाई 2000 के पहले पैदा हुए तो नहीं भर सकते और एक जुलाई 2003 के बात पैदा हुए तो नहीं भर सकते ठीक है और आपकी मार्क सीट के हिताब से आपका डेटा बड़्स होना चाहिए बहुत साय लोग अलगली ख़वाल लेते हैं उसके बाद आर्मी विंग के लिए आपका डेशनल डिफेंस अकेडमी में जाना है तो आपको 12 पास होना चा के लिए अप्लाइग नहीं कर सकते हैं उसके बात सच कंडिवाइघ सब्सक्राइब करता है एक टीर आपकी सीव्स पास अन्दर आंदर क्से पड़शन जाते हैं तो उसमें पचास साथ बसते हैं पहले दिन के बाद उस पचास साथ में कभी-कभी एक भी नहीं कभी-कभी एक या दो या तीम पते कमेंट हो जाते हैं तो इसमें आपकी कोई सी किस के साथ फाइट नहीं होती है अगर आपके अंदर ओफिसर्स लाइक क्वालिटी है तो आप यहां पर चूल लिए जाएंगे अगर आप बहुत साही कर सकते हैं अगर आभी आप चाहें और फिर आपका यहां पर इंट्रिव्यू के लिए आपका सदिया हुआ है आपको क्या-क्या भेजना फूटो कॉपी तो गरा लेकर जाना होगा और अर्स भी कई जेगा होता है वैसे एरफोर्स के चार है जिसमें से एक वारांसी है जहा होता है पाइलेट जो देखिया आप दिया दो कॉंडूस फेल्ड पर आर नौट इलिजिबल फॉर्डी एरफोर्स मतलब आपको यहां पाइलेट की वेकेंसी के लिए लिए जाते हैं और उसमें भी अगर जो पीए बीटी टेस्ट या फिर एक फेल हो चुके हैं तो यह जि से की काट्रोल करते हैं तो चारो हाथ पैर जो हमारे हैं वो अलग-अलग काम करते हैं तो केसी करी के कहता है एक हाथ जाधी लाएंगे तो दूसरा ही लिए लगेगा तो वह सब चीज़ें होती है इसमें ठीक है उसके बाद फेजिकल स्टेंडर्ड भी यहां पर आपका होन है एक फीस है ठीक है और उसके बाद आपका क्लोजिंग डेट आपको पता ही है चार्ज फरवरी दो जारूंदीस थाम छे बज़े मैंने भी थोज़े दर पहले भी बताया था और उसके बाद यह सब बहुत सारी चीज़े हैं इस सब की इंपोर्टन नहीं है आप लोग दे थे वापस आना पड़ सकता है ठीक है और तो यहीं सारी चीज़ें थी आपको बता दी राट बता दिया आपको एससबी बारे में बता दिया इसका रिटन इंग्जाम का सलेंबस भी मैं आपको बता दूगा और कहां से भरना इसका लिंक आपको दिस्कुप्षिंवे मिल ज तोटल पान घंटे का पेपर होगा और 900 नमबर के तोटल आपके पेपर होगे और 900 नमबर कहीं आपका अपका स्य सब्सक्राइबी टिया इंटर्वीड होगा ठीक है और फाइनल मेरिट ये दोनों मिला कर बनेगी उस्के बाद आपका मेंडिकल भी होगा करते हैं तो आप जो पूछेगा सारी चीज़ आपने को सेबल तक पढ़ी है मैं टेटर्मिनेंट्स उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री एनालेटिकल जोमेट्री और टू एंट्री डिमेंशन्स डिफरेंशिल कैल्कुलेस इंटिग्रल कैल्कुलेस एंडिफरेंशियल एक्वेक्टर अलजेब्रा स् पर देख लिए प्रेवियर के पेपर आप डाउनोड करिए या यूपी एसी के वेबसाइट से मैं उसका भी लिंक डाल दूगा प्रेवियर का डिस्कुप्शन में आप डाइक नवास जाकर डाउनोड करिए उसको बाद आप डेबल देख लिए अपने से सॉल्व करने के करिए तो इंग्लिस आप डेख लिए और कंप्रेंशन उसके बाद आपका 200 वाक्स का इंग्लिस ही है फिर आपका जनर्र साइंस है इस्टरी जिवराफिक करेंट इवेंट्स यह सब है फिर फिजिक्स में देखे क्या क्या पूचा जा सकता है पुरा इदम डिटेल में दिय और इंटलिजन्स और प्रस्णालिटी टेस्ट है और उसके बाद आपका इसमें निके रिजनिक होता है इंटलिजन्स और स्वाइबस था इस पूरे नोटिफिकेशन का भी मैं आपको लिंक दे दूगा डिस्क्रिप्शन में आप इसको अच्छे से पढ़ लीजेगा खु इसको देखने के बाद आपको साइब पढ़ने की जरूर ना पड़े उसके बाद आप कुछ सॉल्व करिए मतलब प्रिवेस को सॉल्व करिए कि आप कुछिन लगा पा रहे कि नहीं जब उनके सामने क्वेस्ट बूक्स आता है तो इसको लगाईए तो उससे क्या होगा कि आप उग्जाम में पभाउम अच्छा करेंगे बहुत साइब क्या होते हैं इतिहास की किताब उठाए पढ़ गए और आगे पढ़ते गए पीछे भूलते गए और जब उनके सामने क्वेस्ट आता है तो इन्होंने क्वेस्ट नहीं सॉल्व किये होते हैं ठीक है तो उसके आपका फिजिकल इलिजबिल्टी दे दिया है हाइट के हिसाब से और एज के हिसाब से आपका कितना वेट होना चाहिए प्लस मैनस 10 परशन चलता है अगर आप अंडर वेट और वो या फिर उबर वेट में होते हैं मेडिकल में तो आपको एक मेने का समय दिया जाता है आप को आपको टेम्ठेरी उन फिट कर दिया जाता है वापन देखें मेडिकल में ओ और उसकते है पर्मानित अन फिट मतलब कोई चीज़ है जो की सही नहीं हो सकती है या फिर हमको की नहीं रही है तो आप वहां पर करमानिक नाब्लान आन अन फिट कर दिया जाएंगा तुबもう या फिर आपका वेट जादा है आपका ब्लड पीपी नहीं सही है आपको बुखार है जुखाम है कुछ है नाक नात आक नहीं साफ है कान नहीं साफ है स्वरी तो आप वो सब है अब क्लास वन मेडिकल चाहे तो अपने से कराब भी सकते हैं यह कि वेबसाइट पर वन मेडिकल के अथ्वराज डॉक्टर स्की लिस्ट है वहाँ पर आप पर क्लास वन का मेडिकल चाहिए होता है और अगर आप चस्मान नहीं लगाते है तो 6-6-9 आपकी आइसाइट अगरे सब कुछ दिया हुआ है आप एक बार पढ़ दिजएगा वैसे मेजर मेजर चीजे मनें बता आती है कि आपकी आपकी वाकेट और फाइब साफ आपको पंदरह जार रूपार मंत पंदरह जार में मिलते है तीने जार पर मन्त ही आपकी अड़ी यह में जो आपको पर करते हैं तो सबसे जादा नमबर पाता है उसका है कैंडल फ्रैंक में मोरियल श्कॉलर वर सिपैं सबसे हैं नहीं जाद से ऑधार स्कॉलर्शिप जैसे कि उसको आद आपके ट्रेनिंग में देखिए आर्मी कंडिडेट्स भी अब यह सी कंप्यूटर करते हैं आप यह करते हैं नेवल कंडिडेट्स भी टेगरी पाते हैं और यह तीन साल की होती है लगबार उसके बाद आपको जो है जब आपके एंडिया की ट्रेनिंग पूरी हो जाती है तो आपको जैसे अगर आपके एरफोर्स है तो आप एरफोर्स अकेडवी हैं देखिए जाते हैं और आप वहाँ पर जो स्टेरियस और आप एक स्टेज आगे होते हैं जो ग्राउंड को छे महिंदे करने होती है तो यह बेनिफिट होता है और जो अपिसल बनते हैं उनके लिए सबसे अधा इसको पूर्ड़र्की जो होती है फ्रोमोशन की उसमें आप टॉप डॉच पोस्ट जो होती है जैस प्रेइन के समय आपको देखिए यह मिलता है चपन अजार सौर रूपए उसके बाद आपका देखिए यहाँ पर स्केल कैसे दिया हुआ है बाकी सब और सबसे ज्यादा जब आप चीफ आप स्टाफ बन जाते हैं तो ठाइलाफ रूपए फिक्ष्ट आपको सैलरी मिलती है ठीक है बताई यह ज्यादा सैलरी मिलती है और यहाँ चपन अजास्तों यह आपका वह बेसिक होता है इसके बाद आ आपका इंसोरेंस वगयरा हो जाता है देखिए यह आपका रिस्क हैं हाट्सिप मैट्रिक्स आपको पच्छी जार पर मत अगर आप इसकी जगह में या फिर हजार्डस प्लेस में जैसे की आपको पॉड़ा के जंगलों में बेज दिया गया तो वहाँ पर आपको मिलेगा अपने सलामी जो मिलता है मिलेगा किट अलागस देखिए बीस जार रुपए पर मत आपको इनिफॉर्म को मिन्टेज रखने के लिए मिलेगा तो बहुत आई चीजे हैं बहुत ही अच्छा चांस है कर आप कफ से कम उमर में अगर सब से सफल ज्यादा ब्यक्ति कोई होता है तो वह होता है जो ब्यक्ति एंडिये में चला गया मेरे इसाब से तो ठीक है तो अभी तो बहुत कुछ ही इस नोटिफिकेशन में है लेकिन वह सब आप हम नहीं देखेंगो और यह आपका देखिए दिया हुआ है कब आपका प्रमोशन होता है फ्लाइंग ऑफिसर से दो यह बाद आप स्कौडर लिडर बन जाते हैं रसाल बादब Binkर म intr मर्ट मन जाते हैं उसके बाद और बसके बाद गुरूप केप्टन टाइम इसके रगर आपनाल editing नहीं बन पाए सथे घक हैं से def Daveno colin मायर्स जो कि यॉच्छी कि सब याप में एक ही को एक साथ बांद भी लड़के एक साथ भूशते हैं जो कि आपके आपको महसूस होगा कि आपको महिनत करनी ही पड़ेगी, ति तब के बज़ा है वह महि altura आपकी अभी करेगे तो ज्यादा अछाँ होगा क्योंकि जल्दी मिल जाए आगे जा करके अच्छ होता है ठीक है तो जान लगा दीजिए कि मुझे बस ये जॉब पानी है तो पानी है ये एंडिये में जाना है तो जाना है ये सपना आपना कर लिजिए बीवेका अंदन जी ने कहा था उठो जागो अर लक्ष प्राप्ति तखरुकों मत ठीक है क्योंकि मैंने वो चीज़ जो फेस कर चुका है अब जाकर के पढ़ाई कर रहा हूं कि अब कुछ निकले अभी मेरा हाली में मेरे एक दोस्त की जवाब लग गई है तो उससे भी कापी मोटिवेशन है तो आप भी बने रही है साथ में में मेहनत अभी से करिए 12 पास है अभी आप बहुत कम उम्रुके हैं आप जितनी मेहन में आप सोच रहा थे अपना केरियर अभी तक आपने डिसाइड नहीं कर पाया तो अपना केरियर आप इसको बना सकते हैं और जो है लाइफ स्टाइल आपकी और आपके फैमिली की मतलब पूरी चेंज हो जाएगी और एक चमन्नी आपको यहां पैसा नहीं लगाना है करते ही महाँ आ पर आपांके साथ हैं लेकिन की सब्सक्राइब कर्से कर सकते हैं और रहाएं और जैने कर पाऊंगा करूंगा नहीं करूंपा मुझे पता हुआ तो मैं पता करके आपको बताऊंगा आप लोग बने रही है अगर आपको समय सब्सक्राइब कर लिजिए आप ताकि आपको आने वाले अपडेट्स मिल जाए और आप ड्रस कर दीजेगा थैंक्यू धन्यवाद भाव किस्ता है हमार और आपको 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 नहीं60 उन्यवाद प्रस कर दीजेगा लोग भाव भाव झावर।